अमिलनाडू के डिंड्यू गुल में प्राइविट हॉस्पिटल पर जहां पर आग लगने से 6 लोगों की मौत हो गई है सभी अस्पताल के लिफ्ट में बेहोश मिले थे और इनमें एक नबालिक भी शामिल है बता दें कि पुलिस के मुताबिक घटना रात 9 बजे की बताई जा रही है यहाँ पर 3G रोट इस्थित और्थोपेजिक कियर सिटी हॉस्पिटल के रिसेप्शन एरिया में आग लगए थी जो कि पूरी बिल्डिंग में फैल गई घटना के दौरान अस्पिताल में तीर से जादा मरीश थे तो वहीं पुलिस के मुताबिक आग की घटना की जानकारी मिलते ही रस्क्यू आपरीशन चलाया गया था मरीजों को यहाँ पर 10 एंबुलेंस नजदी के अस्पितालों में शिफ्ट किया गया था मुलिस ने बताए कि लिफ्ट में मिले सभी लोगों को डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल ले जाया गया था जहाँ पर डॉक्टरों ने उन्हें रत्गोशित कर दिया अन्य मरीजों का स्पिताल में इलाज जारी है